ड्रीम इलेवन का पैसा आप अपने बैंक एकाउंट में विद्रॉ के से करें, रिडीम के से करें, जानने के लिए इस वीडियो को फूरा देखिए, स्टेब बाई स्टेब बताऊंगा पहले तुम्हें अपना जीता हुआ पैसा बैंक में टैसफर करूंगा, वो आपको में दखाऊंगा, उसके बाद में आपको बताऊंगा, आप अपने बैंक एकाउंट को वेरिफाई कैसे करें, पैसे को आप अपने बैंक में टैसफर करने के लिए आपको सबसे फिल यहाँ त्री लाइन पर क्लिक करना है, त्री लाइन पर क्लिक करना है, यहाँ पर अपने उमाउंट आपको ट्रेंस पर किर लोगाई देखा देता हूं, तो यहां पर मेरा bank details शो हो रहा इसे मैंने height करके रखा आप मुझे यहां पर amount select करना है तो यह पूरा का पूरा मैं 20-60 अंसपर करूंगा तो यहां पर आप देख सकते हैं डेली आप 200 से ले करके 2 लाग तक withdraw कर सकते हैं तो यहां पर मैंने 273 रुपिया डाल दिया आप मुझे withdraw ना यहां पर मुझे क्लिक करना है तो यहां पर मुझे फिल से confirm करने के लिए मेरा bank details आ चुका है तो यहां पर मैं फिर से यहां पर मैं confirm बाले वाटन पर क्लिक करता हूं तो आपनर आप देख सकते हैं success your cash will be credited to your bank account जो पैसा मैंने transfer किया वो मेरे account में पहुँच जाएंगे अब आपको मैं बता देता हूं कि आप अपने bank account को verify कैसे करेंगे एक बात आप ध्यान से सुन लिजे आप अपने phone में सिर्फ एक की account बना सकते हैं अगर अपने दो account बना लिए तो जीता हुआ पैसा आप जाप रेडिम करेंगे तो वो फ्यार फिले violation लग जाएगा यानि वो पैसा आपको नहीं मिलेंगे तो आप अपने phone के अंदर सिर्फ एक ए account बनाई है ताकि आपको जो जीतेंगे वो आपको मिल जाएंगे बैंक एकाउंट वेरिफाय करने के लिए आप अपने डिर्मिले वेन अकाउंट अपन कर लिजिए उसके बाद आपको त्री लाइन पर क्लिक करना है त्री लाइन पर क्लिक करने बाद यहाँ पर माई बैलेंस यहाँ पर आपको क्लिक करना है उसके बाद आपके यहाँ दे वेरिफाइड होना चाहिए तो वो वेरिफाइड होने के बाद next page में आएगा pencard तो आप अपना pencard का number और data बात और pencard का जो नाम है आपका वो डालना है और pencard का एक बहुत ही अच्छे साफसूतरी तस्वीर आपको upload करना है pencard वेरिफाइड होने के बाद next page में आएगा bank account तो वहाँ पर आपका अपना जो bank details है वहाँ पर आपको भरना है bank details किस तरीके से भरना है आपका bank account का number और FSC code वो आपको passbook के अंदर मिल जाएंगी उसके बाद आपका account किस branch में है उस शाहर का नाम देना है उसके बाद उस bank account का जो passbook है उसका जो पहला page है जिसमें आपका तस्वीर है वो पहला page आपको एक photo किंचना है और फोटो फोटी साब फुतरा होने चाहिए था कि आपका account number और FSC code दोनों साब साब नजर आए तो वो फोटो किंचने के बाद आपको वो पहला page आफ लोट कर देना है उसके बाद दो से तीन दिन के अंदर dream 11 company आपका जो bank account है पूरी तरीके से verified हो जाएगा वीडियो आच लगी तो लाइक कीजिए और आपने अभी देख हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्लीज सब्सक्राइब कर लिजे और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दे अगर आपको किसी भी तरह से problem आए तो आप मुझे नेचे comment कीजिए मैं आपको help कर करने की कोशिस करूंगा धन्यवाद